पिछले हजारों वर्षों से समाज पर पुरुष वर्चस्व रहा है, परंतु अब समय बदल रहा है। स्त्रियां भी समानता के मार्ग पर आगे बढ़ चली हैं और अब वो पुरुषों से भी आगे निकलने जा रही हैं। लेकिन अभी भी ऐसे परिवार हैं, समाज का ऐसा भाग है जहां पर स्त्रियों को संघर्ष करना पड़ रहा है और पुरुष वर्चस्व को तोड़ना उन समाज के बीहड़ इलाकों में आज भी एक चुनौती है। आज के podcast का यही थीम है जिसे लेकर मैं amar sir आपके सामने amar sir youtube चैनल पर आया हूँ। उस लड़की ने पुरुष वर्चस्व को चुनौती दी, सारी दिक्कतों का सामना किया और अंततः गवर्नमेंट एग्जाम में उसने सफलता हासिल की। उसे किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा, मैंने जितने नज़दीक से देखा अपने उस स्टूडेंट को, मैं समझता हूँ एक ग्रेट इंस्पिरेशन है आप सभी एस्पिरेंट्स के लिए। तो आइए मैं बताता हूँ। उस लड़की का नाम है ज्योति। लेकिन इसके पहले उनके बड़े भाई संतोष कुमार, इनके बारे में मैं अलग से एक podcast में बताऊंगा, सक्सेसफुल स्टोरी वाले इस सीरीज में। लेकिन आज तो उनकी सिस्टर के बारे में बता रहा हूँ। संतोष जी मेरे स्टूडेंट थे। उन्होंने केनरा बैंक में पीओ में ज़बरदस्त सफलता हासिल की थी। मैंने पहले ही कहा उनकी पूरी स्टोरी भी बहुत बढ़िया है, प्रेरणादायक है, सुनाऊंगा। तो जब वो जॉब के बाद, सिलेक्शन के बाद, वन ईयर काम करने के बाद वापस आए तो मुझसे मिलने आए और उन्होंने कहा कि उनकी सिस्टर हैं, वो भी इसका प्रिपरेशन करना चाहती। तो मैंने कहा ठीक है। उन्होंने कहा जमशेदपुर में, उन्होंने कहा तीन महीने में उसे पास करा दीजिए। मैंने कहा संतोष जी आप तो जानते हैं, आपने भी लगभग साल भर पढ़ा है, तीन महीने में तो सक्सेस नहीं मिलता। फिर मेरे मन में क्या आया, मैंने पूछा कि वो कहाँ रहती हैं, यहीं पर ना? तो नहीं, उनकी शादी हो गई है, वो बोकारो में रहती। तो मैंने कहा उस समय मैं बोकारो जाता था, तो मैंने कहा ठीक है वहीं पर मैं पढ़ाने जाता हूँ, वहीं भेज दीजिए, क्योंकि तीन महीने में तो नहीं संभव है। तो उन्होंने मेरी बात मान ली और बोकारो में उन्होंने भेजना शुरू किया। वहाँ जो इंस्टीट्यूट था जिसमें मैं पढ़ाता था, वहाँ उन्होंने एडमिशन करा दिया। वो जब पढ़ने आई तो पहले क्लास में ही उन्होंने अच्छा आंसर दिया। फिर कुछ क्लासेस चले। मेरा ध्यान तो पढ़ाने में रहता था। फर्स्ट डे में जाता था, वेंसडे को जाता था और थर्सडे को वापस आ, आ जाता था क्लास लेकर के। लेकिन अचानक वैसा अगर कोई स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट की कहानी मैंने सुनाई थी आपको, संजय की, वो भी वहीं के थे। तो यहाँ यहाँ पर जब मेरा ध्यान गया तो मैंने कहा आप तो पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, ऐसा कीजिए आप दूसरे बैच में भी आइए सुबह में, क्योंकि मैं तो दो ही दिन के लिए आता हूँ, तो दोनों बैच में आपका रिजल्ट हो जाएगा। फिर मैं चला गया, नेक्स्ट वीक आया तो वो तो आई नहीं। फिर मेरा ध्यान गया, मैंने कहा कि आप आए नहीं? सर घर से परमिशन नहीं मिली। बड़ी मुश्किल से रुआंसा होके वो बोली। तो मैंने कहा ठीक है, आप अपने गार्जियन को यहाँ भेज दीजिए, मैं बात कर लूँगा। तो मेरे हस्बैंड आएंगे। मैंने ठीक है, उन्हीं को भेज दीजिएगा। अगली बार जब मैं क्लास लेकर के बाहर निकला तो उनके हस्बैंड ऑफिस में बैठे थे। मैं थका हुआ था, मैंने उनसे कहा कि ये पढ़ने में अच्छी हैं, इनको दूसरे बैच में भी आप भेजेंगे तो जल्दी रिजल्ट हो जाएगा। उनके हस्बैंड ने मुझे मुझे मुझसे कहा, क्यों, आप ज़्यादा पढ़ाएंगे तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। मैं इस आंसर के लिए तो तैयार ही नहीं था। मैं तो क्लास लेके निकला था, दूसरे ही मूड में था, और आंसर का ये स्तर, अवाक रह गया। बहुत गुस्सा आया, लेकिन इतना गुस्सा आया कि मैंने कुछ नहीं कहा। सामने वो रो रही थी, सामने वो रो रही थी।
गुस्से में मैंने कहा जी आइए, और फिर उनसे कुछ बात नहीं की। लेकिन तुरंत मैंने फ़ोन लगाया संतोष को। उस समय वो दिल्ली में पोस्टेड थे। मुझे माजरा समझ में आ गया था। मैंने कहा कैसे जाहिल से आपने अपनी बहन की शादी की है जी, ये तो जेलस है, ये चाहता ही नहीं है कि मेरी पत्नी को जॉब हो, ये पास करने नहीं देगा, ये पढ़ने नहीं देगा, कोई उपाय नहीं है, इसको वापस जमशेदपुर में मेरे पास भेजिए। अब सिर्फ तीन महीने के लिए भेजिए, मेरा दावा है सिलेक्शन करवा के छोड़ूंगा, क्योंकि ये स्टूडेंट उस लेवल की है, जो डेडिकेशन है। और वो स्टूडेंट कौन थी, तो अब मैं आपका, आपको परिचय कराता हूँ। इसके पहले वहाँ इंस्टीट्यूट के दूसरे लोग आए, बोले सर आप किससे बात कर रहे थे, वो आदमी दूर से ही आता है और इशारा करके बोलता है चलो निकलो क्लास से, और क्लास से निकाल के ले जाता है, रोज़ इंस्टीट्यूट पहुंचाता है और रोज़ पहले से खड़ा रहता है और ले जाता है। पता नहीं उसको क्या डर है। संतोष ने कहा भी मुझे कि सर मैं तो, हम लोग तो फंस गए इसमें, लेकिन अब क्या करें, जो है वो है। इंजीनियर बोल करके उसने शादी की थी, वो तो टेम्पररी मजदूर था और उसके बाद तो कुछ करता भी नहीं है। शादी के दो साल हुए थे, तीन साल हुए थे, दो बच्चे थे, तीन साल हुए थे ज्योति के और दो बच्चे थे। घर का पूरा काम करती थी और इसके बाद वो पढ़ने आती थी। पढ़ने का परमिशन कैसे मिला? तो उनके ससुर जी, फादर इन लॉ, वो अच्छे थे, उन्होंने इनकी प्रतिभा को पहचाना। हालांकि बेटे के सामने उनका भी ज़्यादा चलता नहीं था, लेकिन उन्होंने एडमिशन करा दिया था, पढ़ने में मदद करते थे। लेकिन ज्योति सारा काम करते हुए, दो बच्चों को पालते हुए, घर का सारा काम करते हुए, हस्बैंड की तानाशाही सहते हुए पढ़ाई कर रही थी। अब जब जमशेदपुर में उनके भाई साहब दिल्ली से आए, मेरे पास यहाँ लेके आए, घर तो उनका जमशेदपुर में ही है, मैंने भी इसको मिशन मान लिया तीन महीने में कोर्स भी कंप्लीट करा दिया, रिवीजन भी करा दिया, इंटरव्यू के ख्याल से भी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का भी दो तीन क्लास ले लिया, गाइड कर दिया। मुझे पता था कि दोबारा यहाँ नहीं आ पाएंगी। तीन महीना गुजरते गुजरते वहाँ से फ़ोन आ गया, क्योंकि तीन महीने के लिए संतोष ने उनसे समय मांगा था और अपनी सिस्टर को अपने घर लेकर के आए थे और पढ़ने के लिए मेरे पास भेजा था। लेकिन मैं आश्वस्त था कि प्रिपरेशन हो चुका था, अब इनका रिजल्ट होना था। खैर, तीन महीने गुजरे, फिर वो चली गई अपने ससुराल। कुछ दिनों के बाद, तीन चार महीनों के बाद मुझे एक फ़ोन आया। जब मैंने फ़ोन उठाया तो उधर से कोई आवाज़ ही नहीं आ रही है, सिर्फ रोने की आवाज़ आ रही थी। जब कई बार मैंने हेलो हेलो कहा, तब उधर से आवाज़ आई, ये वही ज्योति थी। उसने कहा, आंध्रा bank PO में उसका फाइनल सिलेक्शन हो गया है। खुशी के आंसू हैं, आवाज़ नहीं निकल रही है। मेरी खुशी का भी ठिकाना न रहा। मैंने भी एक इसे एक मिशन माना था और अपनी ओर से पूरी मेहनत की थी। इसके कुछ वर्षों के बाद, जॉब में फाइनल सिलेक्शन होने के कुछ वर्षों के बाद जब उनका फ़ोन आया तो मैंने एक बात पूछी, लेकिन उस बात को पूछने के पहले जब इन्होंने कहा कि इनका सिलेक्शन हो गया, तब मैंने कहा, आपने तो क्रांति कर दी, अब ये हस्बैंड आपके साथ जाएंगे, आपके चारों ओर चक्कर लगाएंगे। इतना बोल के मैंने छोड़ा था। और जब कुछ वर्षों के बाद एक बार फ़ोन आया तो क्या बात हुई वो तो छोड़िए, मैंने पूछा, आपके हस्बैंड क्या करते हैं? कुछ नहीं करते हैं, रोटी बनाते हैं, बच्चों को पालते हैं, रखते हैं और वो काम करती हैं। ज्योति की आवाज़ में एक अलग ही ज्योति नज़र आ रही थी। वो दबी सहमी सी ज्योति नहीं थी।
बड़े गर्व के साथ, उत्साह के साथ, लेकिन पति का रिस्पेक्ट करते हुए वो ये कह रही थी कि घर वो चलाती है, हस्बैंड घर का काम करते हैं, रोटी बनाते हैं, खाना बनाते हैं और बच्चों को रखते हैं, उनका लालन पालन करते हैं। मुझे बताइए, किन स्थितियों में ज्योति ने मेहनत की, लगन की वो पराकाष्ठा जिसने उसे यहाँ तक पहुंचाया और मंजिल दिलाई। क्या इससे बड़ा एग्जाम्पल ढूंढ पाएंगे? इससे बड़ा इन स्थितियों में पास करना, वो भी छह से सात महीने के अंदर। This is a great achievement. आज का podcast यहीं तक। मैं amar sir youtube चैनल पर आप सबों को धन्यवाद देता हूँ। Okay, bye.